जैसा कि आपने थंबनेल से देखा है, इन पौधों को जो मैं आपको बताऊंगी 20 प्लस ऐसे पौधे हैं। इन पौधों को नर्सरी से आप भूल कर भी मत खरीदना, नहीं तो आपके हो जाएंगे पैसे बर्बाद। वो कैसे, वो भी आपको मैं बताऊंगी। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना बिना स्किप किए है। Hello friends, good evening all of you. आप सभी कैसे हैं? I hope सभी अच्छे से होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे, अपने अपने कामों में व्यस्त होंगे। हम बिगनर के लिए ये जो डिसाइड करना मुश्किल हो जाता, हम फ्लावरिंग वाले प्लांटों के जो है तरफ अट्रैक्टिव होते हैं, बट हमें जो है ये समझ नहीं आता है कौन से प्लांट हम ख़रीदें, कौन से प्लांट हमें नहीं ख़रीदने हैं। ये सारी बातें हमारे दिमाग में नहीं आती है और ना ही हमें ये पता चलता है कि हमें कौन से प्लांट है जो परमानेंट है और कौन से प्लांट जो है ऐसे हैं जो सीजनल प्लांट होते हैं। तो मैं आज आपको बताऊंगी जो नर्सरी से हम प्लांट लेके आते हैं और फिर बाद में हमें जो वीडियो वगैरह जो देखते हैं, सर्च वगैरह करने पर पता चलता है ये प्लांट फ्री में ही लग जाते हैं। तो ऐसे कौन-कौन से प्लांट है वो सब मैं आपको कंटिन्यू बताती जाऊंगी, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। तो फर्स्ट हम बात कर लेते हैं, ये सबसे कॉस्टली प्लांट है, जेड प्लांट है, इसको लकी प्लांट भी बोलते हैं। और ये प्लांट हम नर्सरी से लेके आते हैं अपने घर को डेकोरेट करने के लिए, रूम वगैरह में भी ये प्लांट रखा होता है, तो काफ़ी जो है लकी माना जाता है। तो इस प्लांट को हर घर में आपको देखने को ज़रूर मिलेगा, ऑफिस वगैरह में भी इस प्लांट की डिमांड ज़्यादा होती है। तो ये प्लांट हमें नहीं पता होता है, नर्सरी से हम इस प्लांट को ले आते हैं और काफ़ी महंगा भी आता है ये प्लांट। मैं भी इसको नर्सरी से लेके आई थी क्योंकि इस प्लांट को बहुत ही लकी बताया जाता है और माना जाता है। तो मैंने भी इसको है जो पहले ख़रीदा था, मुझे भी नहीं पता था ये प्लांट कटिंग से लग जाता है। तो आप भी ये गलती नहीं करें, नर्सरी से इस प्लांट को ना लेके आए। फ्री में ही जब हमें प्लांट मिल जाते हैं तो क्यों हम नर्सरी में पैसे खर्च करें। तो ये बहुत ही खूबसूरत सा permanent plant है और बिना जो है पैसे खर्च किए आपके garden में, घर में ये प्लांट है जो कटिंग से छोटी सी छोटी कटिंग भी आप लेते हैं तो उस कटिंग से भी ये एक हफ्ते के अंदर है रूटे बना लेता है। फिर आता है हमारा सभी का प्यारा सा ये प्लांट जिसको मनी प्लांट बोलते हैं। मनी प्लांट एक खूबसूरत सा प्लांट होता है और ये हर घर में आपको देखने को मिलता है। इस प्लांट को जो मनी से आंकते हैं और ये बहुत ही प्यारा और खूबसूरत होने के साथ साथ ये एक धन के साथ भी जो है बोला जाने वाला पौधा होता है और सभी इसको लगाना पसंद करते हैं। बहुत से लोग इसको नर्सरी से लेके आते हैं, बट ये फ्री, फ्री में ही यदि आपके घर में लग जाए तो आप क्या बोलोगे। नर्सरी से लाने की भी इस प्लांट को ज़रूरत नहीं होती है। नर्सरी से आप लाते हैं तो ये थोड़ा सा भी जैसे ये आपको दिख रहा है इस तरीके से बड़े साइज़ का प्लांट आपको बहुत ज़्यादा महंगा पड़ेगा। तो क्यों नर्सरी से पैसे खर्च करके लगाएं प्लांट, इसको जब हम फ्री में ही लगा सकते हैं। एक छोटी सी कटिंग आप लेके आएंगे तो इस प्लांट को आप कटिंग से ही हज़ारों प्लांट आप बना सकते हैं। देखिए ये मैंने जितना भी मेरे garden में मनी प्लांट है मैंने फ्री में ही तैयार किया है।
आप भी इसको फ्री में ही तैयार कर सकते हैं। एक cutting लेके आनी है। वैसे तो अब मानसून सीज़न है, मानसून सीज़न में ये बहुत ही फास्ट ग्रो होता है, तो आप छोटी सी cutting ले आए। cutting लेके आएंगे तो उसमें अब आपको जो है नोड एरिया के पास इस तरीके से रूटें बनी मिलेंगी, तो ये और भी जल्दी आपका प्लांट है ग्रो करेगा। तो अभी जो देरी ना करें, नर्सरी से ना खरीदें इस प्लांट को। आपके आसपास रिलेटिव के यहाँ बहुत ज़्यादा सभी के घर में ये ज़्यादातर ये प्लांट मिलता है, उनके यहाँ से आप चुरा के ना तो मांग के भी ये cutting लेंगे तो भी ये cutting है जो लग जाती है, क्योंकि बहुत से लोग बोलते हैं ये प्लांट चोरी से लगता है, ऐसा कुछ नहीं होता। आप उससे एक cutting मांगेंगे तो भी ये cutting है जो आसानी से ग्रो हो जाएगी। बहुत ही खूबसूरत सा ये प्लांट है। उसके बाद आ जाता है हमारे ये पर्पल हार्ट का पौधा। वैसे तो ये नर्सरी में तीस से चालीस रुपए तक मिल जाता है, पर ये जब फ्री में ही हमारा जो garden में लग सकता है तो क्यों हम इसको नर्सरी से ख़रीद के लाएँ। ये भी एक प्लांट है जो बहुत खूबसूरत सी पत्तियों वाला और फ्लावरिंग वाला प्लांट है। छोटे छोटे पिंक कलर के इसमें फूल आते हैं। बहुत ही इसकी जो टहनियाँ होती है बहुत ही सॉफ्ट होती है, थोड़ा सा हाथ लगाने पर ही ये जो है टहनी टूट जाती है और बहुत ही प्यारा कलर इसका पर्पल कलर होता है। यदि आप इसको धूप में धरते हैं रखते हैं तो, और इसको आप जहाँ पर धूप नहीं आती वहाँ रखेंगे तो ये थोड़ा सा ग्रीन कलर में हो जाता है। और cutting से बिल्कुल फ्री में ही इस प्लांट को आप बना सकते हैं। बहुत ही प्यारा और बहुत ही खूबसूरत सा ये पौधा है। फिर उसके बाद आता है ये मॉन्स रोज़। मॉन्स रोज़ को बिच्छू बंटी भी बोलते हैं और पूरा गर्मियाँ आपको ये फ्लावरिंग देने वाला पौधा होता है। इसमें वाइट, पिंक और रानी कलर बहुत सारे कलर होते हैं और गाजरी कलर, बहुत कलरों में ये प्लांट होता है। और इसको लगाना बिल्कुल ही आसान है। एक छोटी सी दो इंच की cutting भी आप लगाते हैं तो आपके पोट को है जो कवर कर लेता है, बहुत ज़्यादा ये कवर करके, और पूरा दोपहर में आपको फ्लावरिंग होगी इस प्लांट में। और डेली डेली इसमें एक दो एक दो फूल तो ज़रूर खिलते रहेंगे। छोटे छोटे कंटेनर में भी इसको आसानी से लगाया जा सकता है। नर्सरी से आपको ये तीस या चालीस रुपये में मिल जाता है। फिर आते हैं हमारा तुलसी का पौधा। तुलसी का पौधा हर घर में होता है, हिंदू धर्म में इसकी बहुत ही मानता है। तो तुलसी के पौधे को भी आप बीज से लगा सकते हैं, या जहाँ जिसके घर में तुलसी होती है वहाँ उनके घर में जो बीज पोट के अंदर पड़ते हैं तो आप छोटे छोटे बेबी प्लांट निकले हुए होते हैं, वहाँ से भी आप इसको फ्री में ही लेके आ सकते हैं। फिर आता है हमारा जो syngonium plant. Syngonium plant arrow type की इसकी पत्तियाँ होती हैं, कई कलर की इसकी वैरायटी होती है और बहुत ही खूबसूरत सा वाइन की तरह चलने वाला ये प्लांट होता है। जैसे मनी प्लांट की वाइन होती है, इसी तरीके से सिंगोनियम प्लांट भी वाइन की तरह चलता है, या आप उसको जो है घना बना सकते हैं। फिर आता है हमारा बोट लिली का पौधा और ये भी मल्टीपल होता रहता है। तो इस प्लांट की भी आप cutting लगा सकते हैं, या मल्टीपल होने के बाद इसको एक पौधा है जो निकाल के इस प्लांट को भी आप फ्री में ही लगा सकते हैं। आपको एक भी पैसा इस प्लांट पे भी खर्च करने की ज़रूरत नहीं है।
फिर आता है अरबिक प्लांट। अरबिक प्लांट को एलिफेंट ईयर प्लांट भी बोलते हैं और ये प्लांट भी काफ़ी खूबसूरत सी पत्तियों वाला होता है। ये एक पोट के अंदर काफ़ी बड़े बड़े इसके पत्ते हो जाते हैं और काफ़ी सुंदर लगता है, अट्रैक्टिव करता है आपके garden में ये जो अलग सी जो बड़ी बड़ी पत्तियाँ दिखेंगी, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा चौड़ी हाथी के कान के बराबर की इसके एक पत्ता होता है और इस पत्ते से सब्जियाँ भी बनती हैं, बहुत सी जगह पर ये सब्ज़ी खाई जाती है। फिर आता है हमारा ये जो वंडरिंग जो वंडरिंग जो भी बहुत ही खूबसूरत सा प्लांट है और इस प्लांट को भी आप cutting से आसानी से लगा सकते हैं। एक दो इंच की cutting भी आप इसकी लेके आएंगे तो ये आपके garden में लग जाएगी। हैंगिंग बास्केट में भी ये प्लांट है जो काफ़ी खूबसूरत लगता है, फ्री में ही आपका प्लांट लगकर तैयार हो जाता है। फिर आता है कन्नेर का। कन्नेर का भी हमने मैंने ये सीड से ग्रो किया था और काफ़ी जो है आसानी से आप इस प्लांट को मानसून सीजन में cutting से भी लगा सकते हैं। रोड साइड आपको कन्नेर के प्लांट में फ्लावरिंग बहुत सारी येलो कलर, पिंक कलर में काफ़ी कलर होते हैं कन्नेर के भी। फिर ये है जो हमारा प्लांट है रात की रानी का, वो भी आप सीड से ग्रो कर सकते हैं फ्री में ही। फिर आता है हमारा रेन लिली। रेन लिली को भी आप है जो बल्ब ले आए कहीं से, आपकी जो आसपास रिलेटिव कहीं पर भी आपके जो एक आधे प्लांट तो जो gardening के शौकीन है उन्हें प्लांटों की निगाहें होती है, देखते रहते हैं। रोड साइड पार्क में भी काफ़ी जगह पे ये सब इस तरीके के आपको प्लांट मिलते हैं, तो कहीं से भी कलन cutting है जो ले आए। ये देखिए मेरे पास में छोट थोड़े से ही दो चार बल्ब है जो मेरी फ्रेंड से मांग के लिए थे और मेरा जो ये टब था जो खाली पड़ा हुआ था वो काफ़ी भर चुका है। मैंने इसको अलग अलग जगह ट्रांसफ़र भी कर दिया है और काफ़ी सारे मैंने बांट भी दिए हैं रेन लिली के प्लांट। फिर आता है हमारा मैक्सिकन पिटोनिया। मैक्सिकन मैक्सिकन पिटोनिया है जो मेरा ये देसी वाला है, इसमें जो है पर्पल कलर में फ्लावर आते हैं। वैसे ये जो है हाइब्रिड वैरायटी भी आती है, इसमें वाइट कलर भी आता है। तो इस प्लांट को भी cutting से आप फ्री में ही तैयार कर सकते हैं, इन पे आपको कोई पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। फिर आता है हमारा ये snake plant. Snake plant 24 oxygen देने वाला पौधा होता है और इस प्लांट को भी आप फ्री में ही जो है लगा सकते हैं। मल्टीपल होता रहता है, कहीं से आप इसकी जो मल्टीपल हुई हुई एक ब्रांच ले आए या टहनी ले आए और या एक ही पत्ता लेके आएंगे तो भी ये आपके garden में फास्टली ग्रो करेगा। एक पत्ते से भी इसको आप है जो लगा सकते हैं। काफ़ी सारी इसकी वैरायटी होती है और काफ़ी खूबसूरत इसकी पत्तियाँ होती हैं और ये घर पे आपको जो है पूरा जो है ऑक्सीजन से आपके घर को भर देगा। तो इस प्लांट को तो लगाना बनता ही है, क्योंकि एक पत्ते से भी ये प्लांट है ग्रो हो जाता है और फ्री में ही हमें यदि प्लांट मिल रहा है तो हम पैसे क्यों खर्च करें, क्यों नर्सरी भागे, क्यों नर्सरी से प्लांट लेके आए। आपके आसपास कहीं पार्क में जहाँ भी ये प्लांट दिख जाए, एक cutting या इसको मल्टीपल होने पर जो छोटा बेबी प्लांट है वो ले आए। उसके बाद एलोवेरा का पौधा मेडिसिन प्लांट है, ये भी मल्टीपल होता रहता है और इस प्लांट को भी आप मल्टीपल होने पर बेबी प्लांट है जो निकाल सकते हैं। और मैं बेबी प्लांट को अपने जो किसी और पोट में लगाएंगे तो काफ़ी बड़ा प्लांट बन जाता है। फिर आता है मदर ऑफ थाउजेंड प्लांट और इसके ऊपर आपको छोटे छोटे बेबी प्लांट दिख रहे होंगे, इसको भी है जो आप छोटे छोटे बेबी plants हैं जो उनसे लगा सकते हैं।
मल्टीपल भी होता रहता है। इस प्लांट को भी आप फ्री में लगा सकते हैं। फिर आता है डेविल बैकबोन प्लांट। इस प्लांट की भी आप कटिंग लगाते हैं तो काफ़ी आसानी से एक हफ्ते के अंदर इसमें रूटें बन जाती है। हमेशा इसकी पत्तियां हरी भरी रहती है, सिर्फ जनवरी और सर्दियों के महीने में इसकी पत्तियां हैं जो सूख जाती है, उसके बाद अपने आप से हरी भरी होती रहती है। मल्टीपल नहीं होता है ये प्लांट वैसे, पर इसकी जो है छोटी सी टहनी आप लगाते हैं तो आसानी से लग जाती है। फिर आता है हमारा विनका का पौधा। विनका के प्लांट को भी आप कटिंग से लगा सकते हैं और हमेशा इसके प्लांट में जो है पूरा दोपहर शाम रात पूरा जो है दिन इसमें फ्लावरिंग होती रहती है, भर भर के इसमें फ्लावरिंग होती है, तो आप इसको कटिंग से आसानी से लगा सकते हैं। फिर आता है हमारा ये टर्टल वाइन। टर्टल वाइन भी एक बहुत ही खूबसूरत सी वाइन होती है और ये वाइन है जो इतनी फास्ट ग्रो होती है, इतना फास्ट कोई भी प्लांट जो ग्रो नहीं होता है। पूरे पोट को इस तरीके से कवर कर लेगी कि आपका पोट है जो नीचे वाला है वो दिखाई नहीं देगा किस पोट में आपने इसको लगाया है। तो आप इस प्लांट को ज़रूर ऐड करें। छोटी सी दो इंच की कटिंग भी आप ला के अपने पोट में डाल देंगे बिना कटिंग को दबाए, फिर भी ये कटिंग है जो अपने आप से लग जाती है। ये देखिए मैंने इसको हैंग किया हुआ है। हैंग करने के बाद इसकी जो टहनियाँ है काफ़ी नीचे तक, जो वाइन है पाँच पाँच फीट तक नीचे लटक जाती है, तो काफ़ी सुंदर लगती है। सर्दियों में इसमें भी फ्लावरिंग होती है। फिर आता है हमारा अजवाइन का पौधा। अजवाइन के पौधों में खुशबू आती है और इसको हम सब्जी वगैरह में भी डाल सकते हैं या खाली पेट खा भी सकते हैं। ये भी हमारा फ्री में ही लगकर तैयार हो जाता है ये पौधा वही। और इसके जो आपके पत्तों पर हाथ लगाने के बाद खुशबू सूंघते हैं तो अजवाइन की खुशबू आती है। काफ़ी सुंदर ये प्लांट है, फ्री में ही आपको ये garden में मिल जाएगा। तो ये थे हमारे कुछ ऐसे प्लांट। और एक हमारा जो कैना लिली का पौधा है वो भी मल्टीपल होता रहता है, उसको भी आप है जो लगा सकते हैं। ये काफ़ी सारे ऐसे प्लांट हैं फ्रेंड्स, और भी बहुत सारे ऐसे प्लांट हैं जिनको आप फ्री में ही लगा सकते हैं। नर्सरी से आप इन प्लांटों को ना लेके आए, बिना पैसे खर्च किए हज़ारों प्लांट आप लगा सकते हैं। नर्सरी जाने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। तो वीडियो आपको कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, यदि चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye all of you, thank you for watching, take care.